दोस्तों, ये blackzone winx है। ये एक android feature phone है जिसमें आपको टच एंड टाइप दोनों मिलेगा। अब क्योंकि ये Android बेस्ड फ़ोन है तो आप इसमें WhatsApp, YouTube, Google Maps सब यूज़ कर पाएंगे। अब ये Android फ़ोन तो है लेकिन ये एकदम स्मार्टफोन जैसा नहीं है और इसके कुछ लिमिटेशंस भी हैं, जैसे कि आप स्क्रीन रोटेट नहीं कर सकते। इसका कीपैड अल्फा न्यूमेरिक तो है लेकिन मैसेज लिखने के टाइम इनका यूज़ नहीं होगा। अगर आप इन्हें यूज़ करेंगे तो ये सिर्फ नंबर टाइप करेगा। ए बी सी डी लिखने के लिए आपको इसका कीबोर्ड यूज़ करना पड़ेगा जो कि काफ़ी छोटा है और इसे लिखने में आपको दिक्कत भी हो सकती है। काम के सभी ऐप्स जैसे YouTube, WhatsApp, Facebook, Instagram आपको इसमें प्री इंस्टॉल्ड मिल जाएंगे। और इसमें सबसे अच्छी बात है इसमें प्ले स्टोर का होना, जिससे कि आप एडिशनल ऐप्स भी इसमें डाउनलोड कर सकते हैं। इसमें YouTube के लॉन्ग फॉर्म और शॉर्ट फॉर्म वीडियो दोनों अच्छे से प्ले हो जाते हैं।
साइज कंपैरिजन करें तो ये स्नेक्सियन रॉक जेड से काफ़ी छोटा।
इसमें आप WhatsApp भी अच्छे से यूज़ कर पाएंगे और इसमें front camera होने के कारण इससे आप वीडियो कॉल भी कर सकते हैं। अब ये फ़ोन 4G VoLTE को सपोर्ट करता है तो जियो सिम भी आप इसमें यूज़ कर पाएंगे। जियो सिम का स्मार्ट फोन वाला रिचार्ज प्लान इसमें काम करेगा। अब इसमें यूपीआई ऐप्स और गेम्स तो नहीं है लेकिन आप Google Play store से इसे भी डाउनलोड कर पाएंगे। ये फ़ोन हल्के फुल्के ऐप्स सपोर्ट कर सकता है लेकिन इसमें ऐप्स डाउनलोड करने का भी लिमिटेशन है। मैंने इसमें कैंडी क्रश डाउनलोड किया है और ये अच्छे से वर्क कर रहा है। इसमें आपको Wifi Hotspot भी मिल जाएगा। अब इसके Hotspot से कनेक्ट करके देखते हैं कि इसका स्पीड कितना आता है। तो मैं इसमें जियो सिम यूज़ कर रहा हूँ और उसके Hotspot से आप देखेंगे यहाँ मुझे कितना स्पीड मिल रहा है। तो जियो सिम के Hotspot से मुझे इसमें दो एम बी का डाउनलोडिंग स्पीड मिला है। इसके पाँच मेगापिक्सल रियर कैमरा की क्वालिटी बाकी फीचर फ़ोन से अच्छी है और फ़ोन में एक बड़ा बॉक्स स्पीकर होने के कारण इसका वॉल्यूम भी काफ़ी लाउड है। अब इस फोन में फिजिकल वॉल्यूम कीज तो नहीं है तो स्टार और हैश बटन दबा के आपको वॉल्यूम अप और डाउन करना पड़ेगा। इसके 3000 mAh की बैटरी नॉर्मल यूसेज पे दो दिन से ज़्यादा चल जाएगी, लेकिन अगर आप सोशल मीडिया और 4G services use करते हैं तो ये एक से डेढ़ दिन तक ही चलेगी। वैसे बैटरी 15% आने से पहले ही आप चार्ज कर लें तो ज़्यादा अच्छा है, क्योंकि 15% के बाद ये फ़ोन कभी भी बंद हो सकता है। कॉल क्वालिटी और टच रिस्पॉन्स इस फ़ोन के हिसाब से अच्छा है, लेकिन ये फ़ोन काफ़ी बड़ा है और हैवी फील होता है। नॉर्मल feature phone इसके सामने बच्चे लगते हैं। प्राइस की बात करें तो ये फ़ोन आपको तीन हज़ार से लेके इकतीस सौ के बीच में फ्लिपकार्ट और ब्लैक जोन की वेबसाइट पे मिल जाएगा। लेकिन एक ऐसा ही सिमिलर फोन है snexian bold 4G जो आपको अमेजन पे ढाई हजार पे मिल जाएगा, तो आप उसको भी जाके चेक कर सकते हैं। वैसे इस फोन के बारे में अगर आपको और भी डिटेल में जानना है तो मेरे चैनल पे इसके दो वीडियोस आप देख सकते हैं, जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में भी डाल दूंगा। तो इस फोन को लेके अगर आपके मन में कोई और डाउट है तो मुझे कमेंट्स में जरूर पूछें। साथ ही ऐसे टेक वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।